हेलो दोस्तों, power plant guide में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है caustic embrittlement. Caustic embrittlement का फॉर्मेशन बॉयलर में कैसे होता है, कौन कौन से वो रीजन है जिसके द्वारा caustic embrittlement का फॉर्मेशन होता है और बॉयलर में इसका क्या बुरा इफेक्ट पड़ता है और कौन कौन से वो प्रिकॉशन है जिसको यदि हम करें तो इसका फॉर्मेशन होने से बचा जा सकता है। इन सभी बातों का डिस्कशन इस वीडियो में हम लोग डिटेल में करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो caustic embrittlement अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें दो वर्ड छुपा हुआ है। इसमें एक है caustic और दूसरा जो है वो है ब्रिटल, जिसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को ही caustic कहा जाता है। और ब्रिटल का मतलब है कि कोई चीज़ कठोर तो है लेकिन अगर उसमें थोड़ा सा ही फोर्स लगाया जाए तो वो आसानी से टूट सकता है, चूर चूर हो सकता है। जैसे अगर इसको एक एग्जांपल से समझे तो आपके पास दो ग्लास है, एक स्टील का ग्लास है और एक कांच का ग्लास है। अगर दोनों ग्लास को आप एक साथ ज़मीन पर गिराएंगे तो स्टील के ग्लास को कुछ नहीं होगा, लेकिन कांच का ग्लास जो है वो टूट जाएगा, चूर चूर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो कांच में जो मटेरियल प्रॉपर्टी है वो ब्रिटल प्रॉपर्टी होता है। ब्रिटल किसी मटेरियल का एक ऐसा मटेरियल प्रॉपर्टी है जिसमें अगर हम थोड़े सा ही फोर्स, इम्पैक्ट या कंप्रेसिव स्ट्रेस लगाएं तो वो मटेरियल जो है वो टूट जाता है, फ्रैक्चर हो जाता है या चूर चूर हो जाता है। जैसे आप एक चौक को लेंगे और अगर उसमें कंप्रेसिव स्ट्रेस लगाएंगे तो वो क्या होगा कि वो आसानी से चूर चूर हो जाएगा, टूट जाएगा। तो उसके जो टूटने का कारण है वो है ब्रिटल प्रॉपर्टी। तो caustic embrittlement, embrittlement का मतलब हो गया कि किसी चीज़ को ब्रिटल बना देना caustic के द्वारा। अब देखते हैं इसका डेफिनेशन। तो caustic embrittlement in a boiler is a process in which the boiler material become brittle due to the accumulation of caustic substance like NaOH, KOH etcetera. तो इसमें ये बोल रहा है कि caustic embrittlement बॉयलर में एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें बॉयलर का जो मटेरियल होता है वो ब्रिटल होना स्टार्ट हो जाता है। कब? जब caustic सबस्टेंस लाइक NaOH और KOH का एक्युमुलेशन होता है। अगर ये सोडियम हाइड्रोक्साइड अगर इकट्ठा होने लगता है किसी जगह पे तो वो उस पार्ट्स को ब्रिटल बनाता है। तो इसी को कहा जाता है caustic embrittlement. अब समझते हैं कि बॉयलर में इसका फॉर्मेशन कैसे होता है, इसका क्या कारण है। तो देखिए, जब बॉयलर वाटर का जब हम लोग ट्रीटमेंट करते हैं तो बॉयलर वाटर को सॉफ्ट करने के लिए हम लोग सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडियम कार्बोनेट का यूज करते हैं। लेकिन ट्रीटमेंट के बाद कुछ उसके रेसिडुअल पार्ट्स जो है वो बॉयलर वाटर में ही रह जाते हैं और ये बॉयलर वाटर के साथ चले जाते हैं। और जब इनका बॉयलर में हीटिंग होता है तो वहाँ पर ये वाटर के साथ रिएक्शन करके सोडियम हाइड्रोक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं। इसी सोडियम हाइड्रोक्साइड को caustic कहा जाता है। अब जैसे जैसे वाटर का इवापोरेशन होता है वो स्टीम बनता है और फिर से नया वाटर आता है और फिर से उनका इवापोरेशन होता है। तो इस NaOH का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाता है, जिससे ये बॉयलर के उस पार्ट्स पे जाकर इकट्ठा होने लगता है जो कि अंडर स्ट्रेस में रहते हैं। जैसे रिविटेड जॉइंट्स हो गया, बेंड्स हो गया, वेल्डेड जॉइंट्स हो गया, पिट्स हो गया, होल्स हो गया, ये सब जगह पर जाकर वो इकट्ठा होने लगता है। और जैसे ही इनका कॉन्सेंट्रेशन एक समय बढ़ता है तो उस समय क्या होता है, उस जगह को ये ब्रिटल बना देता है, जहाँ पर थोड़ा सा ही स्ट्रेस जो है देने पर वो क्रैक हो जाता है और फाइनली जो ट्यूब है वो फ्रैक्चर हो जाता है। जैसा कि आप इफेक्ट में देख सकते हैं कि it make brittle of boiler parts like riveted bends, joints, pits, hole etcetera which are under stress and finally it fracture the boiler tube and parts. ये क्या होता है कि ये उस पार्ट्स को ब्रिटल बना देता है जो पार्ट्स अंडर स्ट्रेस में रहते हैं। अंडर स्ट्रेस कहने का क्या मतलब है कि बॉयलर में वो जगह जहाँ पर स्ट्रेस जो है वो सबसे ज़्यादा पड़ रहा है, जैसे जो जहाँ पे जॉइंट हो गया, बेंड्स हो गया, पिट्स हो गए, होल हो गए, ये सब जो जगह होता है वो बॉयलर का ऐसा पार्ट्स है जहाँ पे स्ट्रेस जो है वो सबसे ज़्यादा पड़ता है। अगर अंडर स्ट्रेस को एक एग्जांपल से समझे तो मान लीजिए आपका हाथ थोड़ा सा कहीं कट गया है, तो अगर पूरे हाथ में अगर हम इक्वली हर जगह फोर्स लगाएं तो कटे हुए पार्ट्स में क्या होगा कि सबसे ज़्यादा स्ट्रेस लगेगा। तो वो जो कटा हुआ पार्ट्स है इसका मतलब है कि वो अंडर स्ट्रेस में है, वहीं पे सबसे ज़्यादा स्ट्रेस, सबसे ज़्यादा फोर्स लगता है। तो ठीक उसी तरह जहाँ पे बॉयलर में जहाँ पे रिविटेड जॉइंट्स होते हैं, पिट्स होते हैं, होल्स होते हैं, वहाँ पे सबसे ज़्यादा स्ट्रेस पड़ता है। और जब ये NaOH का कंसंट्रेशन बढ़ता है तो वो वहाँ पे जाके जमा हो जाते हैं और उसको ब्रिटल करते हैं और फाइनली जो है वो बॉयलर ट्यूब या पार्ट्स को फ्रैक्चर करते हैं। तो जब ये caustic embrittlement होता है जिसके द्वारा बॉयलर के पार्ट्स जो है वो फ्रैक्चर हो जाता है, उसके द्वारा हमारा प्रोसेस काफ़ी डिस्टर्ब होता है और हमें काफ़ी लॉसेस भी होता है। तो वो कौन सा प्रिकॉशन है जिसको अगर हम करें तो इस caustic embrittlement से बचा जा सकता है, उसको देख लेते हैं। जिसमें पहला है use sodium phosphate instead of sodium carbonate as softening reagent. जैसा कि मैंने बताया कि सोडियम कार्बोनेट जो है वो वाटर को सॉफ्ट करने के लिए यूज किया जाता है, तो उसकी जगह हम लोग क्या करेंगे कि सोडियम कार्बोनेट ना यूज करके सोडियम फॉस्फेट का यूज करेंगे। जब हम लोग इसका यूज करेंगे तो ये क्या होगा कि अगर ये किसी पार्ट्स में जमा भी हो जाएगा तो वो उस मटेरियल को ब्रिटल नहीं करेगा, जिससे हमारा बॉयलर्स के पार्ट्स फ्रैक्चर नहीं होंगे। तो ये हो गया वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि अगर हम सोडियम फॉस्फेट अगर मिलाएंगे सोडियम कार्बोनेट की जगह तो इससे हम लोग बच सकते हैं। नेक्स्ट जो है वो है एडिंग टेनिन और लिग्निन टू बॉयलर वाटर। अगर बॉयलर वाटर में हम लोग टेनिन और लिग्निन को मिला देंगे तो ये क्या होगा कि ये जो ब्रिटल हो जाने के बाद जो क्रैक हो जाते हैं वो क्रैक होने नहीं देता है, उसको ये अवॉइड करता है, ब्लॉक कर देता है। नेक्स्ट है adding sodium sulphate to boiler water also block the hair line cracks. तो जब मटेरियल ब्रिटल हो जाता है तो वो क्या होता है कि उसमें क्रैक होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो अगर हम सोडियम सल्फेट को मिला देंगे तो ये जो हेयर लाइंस क्रैक होते हैं वो उसको ब्लॉक कर देगा, उसको होने से बचाएगा। तो इस तरह से ये प्रिकॉशन लेकर हम लोग caustic embrittlement से बच सकते हैं। तो I think कि caustic embrittlement का टॉपिक आपका अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा, नॉलेजफुल रहा, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाइक कर दे, ताकि इस तरह का नॉलेजफुल वीडियो आप तक सबसे पहले मिले। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।